यहाँ पर हमने इसे इंटीग्रेट करना है तो एज ऑलवेज इसको इस तरह से लिख देते हैं। अब ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे जो ये न्यूमरेटर है इसे हम सिंप्लीफाई करेंगे और ये सिंप्लीफाई होके कुछ ऐसा आएगा जिससे डिनोमिनेटर कट जाएगा। ओके, तो यहाँ पे sine eight x minus cos eight x, ये क्या होगा देखो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको लिखते हैं इस तरह से, साइन फोर एक्स का whole square minus cos four x का whole square. A square minus B square का फॉर्मूला जो होता है वो लगाएंगे, a plus b into a minus b. तो इसमें सबसे पहले ये हो जाएगा प्लस और फिर हो जाएगा माइनस। ओके, अब यहाँ पे जो ये फर्स्ट पार्ट है ये अलग तरीके से सिंप्लीफाई होगा और ये सेकंड पार्ट अलग तरीके से सिंप्लीफाई होगा। जो फर्स्ट पार्ट है वहाँ पे क्या होगा देखो, इसको हम लिखेंगे ऐसे, साइन स्क्वायर एक्स का whole square plus cos square x का होल स्क्वायर, ठीक है, इसको भी ऐसे ही लिखते हैं। ओके, लेकिन इसके बाद यहाँ पर देखो जो ये वाला पार्ट है इसे हम कैसे करेंगे। देखो ये आप समझ लो कि ये है a square plus b square, तो a square plus b square होता है a plus b whole square minus two a b. अगर आप इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको यही मिलेगा। तो यहाँ पर हम वही करेंगे, तो ये हुआ ए प्लस बी यानी this plus this, इसका whole square minus two a b, two into into ये है ना। और जो, जो ये है ये है a square minus b square यानी again a plus b into a minus b, तो ये हो जाएगा प्लस, ठीक है, क्लियर हो गया, यहाँ तक सब समझ आ गया। नाउ आप जानते हैं कि ये वन होता है, तो ये हो जाएगा one minus two sine square x cos square x.
और जो ये है ये वन हो जाएगा सिंप्लीफाई करके, यानी वन के साथ मल्टीप्लाई होकर ये आ जाएगा sine square x minus cos square x, यानी ये जो है ये आ चुका है। और अब हम वापस लिखते हैं अपना जो इंटीग्रल है, तो इंटीग्रल यहाँ पर जो है वो जो न्यूमरेटर है ये, इससे हम अब ये लिखेंगे one minus two sine square x cos square x minus cos square x upon, और डिनोमिनेटर में क्या है one minus two sine square x cos square x, one minus two sine square x cos square x, and clearly ये हुए cancel, of course d x. तो हमारे पास यहाँ पर है sine square x minus cos square x. देखो यहाँ पर अगर हम माइनस कॉमन लेते हैं तो ये बन जाता है cos square x minus sine square x, और जो कि कॉस टू एक्स होता है ये हो जाएगा minus integration of cos two x. और यहाँ पे जब हम इसे इंटीग्रेट करेंगे तो कॉस एक्स का इंटीग्रेशन होता है साइन एक्स, तो साइन टू एक्स हुआ और इसको डिफ्रेंशिएट करके नीचे डिवाइड कर देते हैं और प्लस सी, ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। ठीक है, तो I hope आपको ये सोल्यूशन अच्छे से समझ आया होगा।